जय स्रीराम साथियो मैं पवन मलिक आप सभी का स्वागत है हमारी यूट्यूब चैनल पे आज हम आपको लेकर आएं यमना एक्स्प्रेस वे अथर्टी के सेक्टर 18 पॉकिट 2B में यह एक हमारा कंश्टेक्शन है जो कंप्लीट हो गया है खाली इस पेंट का काम रहा है जाया है सारी जानकारी वीडियो में आपको दी जाएगी और मैं बताऊंगा कि यहां पे सेक्टर 18 में अगर आप जैसा जानते हैं कि मोशली सभी पॉकेटों में 300 मिटर के प्लॉट है आज के टाइम पे अगर आप 300 मिटर का प्लॉट यहां पर रिशेल में देखते हैं तो जिसको कंपलीशन बोलते हैं चाहे वो करें या मैक्सिमम करें पैनल्टी से बचने के लिए मगर उस टाइम को बढ़ाके अब 31 दिसमबर 2024 कर दिया गया है तो तब तक आपको अपने प्लॉट पे कंस्टेक्शन कराना है अगर आपका रेइस्टर प्लॉट है जिससे की फ्य प्लॉट में ही आप देखेंगे तो आपको 499 में नंबर प्लॉट देखने के लिए मिलेगा जो की बना हुआ नहीं है यह प्लॉट बना हुआ है अगर दोनों को सेल किया जाता है जैसे की 400 में को या 500 को तो आप भी देखेंगी कम से कम 15-20,000 रुपे का फरक दोनों ही प्ल लेगी उसके बाद ही आप उसको सेल कर पाएंगे तो आपने चाहिए किसी भी कंडिशन में अपने लिए प्लॉट लिया है चाहिए इंवेस्टमेंट के साब से रहने के साब से आप मिनीमम का इस्टेक्शन जरूर कराए उसके लिए आप अच्छे जो यहां पर बिल्डर ह उनसे आप करा सकते काफी लोग यहां पर अच्छे काम कर रहे हैं या आप हमारे ओफिस आ सकते हमारे ओफिस का एड्रस रहेगा 35 ग्राउंड फ्लोर एस एंजी प्लाजा अंसल गोल्फिलिंग वन नियर नौलिज पारक टू मेट्रो स्टेशन ग्रेटर नौरेडा और पास आपको दिखाता हूं कि किस तरीके से हमने किया है आप देखेंगे यह घर में एंट्री करने के लिए गेट है रेम बना हुआ है आप अपना इसमें गाड़ी अंदर लेके जा सकते हैं पिल्कुल अच्छा मजबूत इसको बनवाया है और आप देखेंगे कि मुस्ली यहां आपको घड़े ही देखने के लिए मिलेंगे तो हमने इसमें मिट्टी डलवाई है जिससे कि एक फुट के आसपास यह रोड से ऊपर है जिससे कि पानी वगएर ना भरे पानी ना रुके तो उसके लिए यह मैंगेट मैंगेट से हम एंट्री करेंगे तो यह घर में अंदर यहां से आप आ सकते और यह एक खाली जगा है जिसको आप पारक वगएरा अच्छे से बना सकते हैं देखिए जब भी आप घर बनवाए थोड़ा इसी साब से यहां पर काफी लोग कंस्टेक्शन करा रहे हैं मिनिमम कंस्टेक्शन जो है तो कुछ अच्छी क्वाल्टी की है कुछ काम चला हुए है तो कम से कम आप ऐसा कंस्टेक्शन करा कि हम गेट यूज़ करते हैं बहुती हमजबूत और थिफ्टरी गिट यूज़ करते हैं आप देख सकते हैं उसे तरीके से अंहेंज की यह आप देख सकते हैं काफी मजबूत विंडो एक घर अगर आप देखें तो उसकी दीवारें मजबूत होनी चाहिए चछत मजबूत होनी चाहिए और उसके गेट मजबूत होने चाहिए तो वो काफी लंबे टाइम तक चलेगा प्रोपर हमने पानी का लाइट का काम कंप्लीट किया है यह MCP बोर्ड है जिसमें आपकी लाइट का कनेक्शन आ जाएगा और पूरे घर में लाइट यहां से आ जाएगे यहाँ पर पूरा पानी का कनेक्शन किया हुआ है अंदर लेक सकते हैं इस तरीके से बड़िया मजबूत सिलिप डलवाईए जिसे कि जब तक घर रहे तब तक इसमें कोई किसी तरह की दिक्कत ना आए लाइट का प्रोपर काम कराये हुआ है अभी पेंट होगा पेंट के बाद और भी बहतरीन आपको देखने के लिए मिलेगा स्विच देखने के लिए मिलेंगे एक रूम आप इधर देखेंगे इधर देखने के लिए मिलेगा इस तरीके से आप देख सकते हैं और दो रूम आपको इधर दौनों साइड़ों में देखने के लिए मिलेंगे दो इसमें बड़े वास्रूम आपको देखने के लिए मिलेंगे इ एक रूम ये है इसी के साथ ही ये washroom है back side में इसमें दो वाच्रोम हैं एक में हिंटी सीट हमने लगाई है एक में वेस्टन इंगलिस सीट हमने लगाई है प्रपर पुरा काम करके दिया है पानी का light का washroom में भी दी सकते हैं आप इस तरीके से हमारा मकसद यही है कि यहां पे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से जड़ा जाए ज़्यादा से ज़्यादा कम्प्लीशन बनाए जाए जिससे फूचर में जब भी घर बने प्रॉपर तो ज़्यादा से ज़्यादा हम काम यहां पे करें बहुत कम रेट में हम इस तरीके का वहतरीन काम करके दे रहे हैं आप देख सकते हैं इधर भी इस वाट्स रूम में भी यह दूसरा वाट्स रूम है प्रोपर पूरा काम किया गया है पानी का भी लाइट का भी और यह पीछे वैटिनेशन आप इस तरीके से देख सकते हैं इधर आप आएंगे तो एक रूम आपको इधर देखने के लिए मिलेगा आप चट में फैन बगेरा सारा कुछ कमप्लीट देख सकते हैं और यह बैक साइड में गया से आ सकते हैं यह आप देखे किस को भी हमने पका कराया है और फीछे भी विंडो आप इसमें देख पाएंगे यह पीछे की साइड जिस साइड आपका गेट होता हे और पीछे आप वास रूम ले सकते हैं यह एलाओ है तीन मीटर जो बैक साइड में जगा रहती है तो यह पीछे की तरफ वही वास्रूम है और यहां पे भी पानी का प्रॉपर काम हुआ है और यह हमने जिससे की कोई इसमें पाइप जो है उसमें किसी भी तरह का कोई कचरा ना जाए पानी ना रुके उसके लिए काम कराया है कहीं कोई किसी तरह की कमी नहीं छोड़िये बहतरीन और सबसे अच्छी बात देखने के लिए मिलेगी आपको कि हमने सभी गेटों पे पल्ले चड़ा के दिये हैं यहां पे आप देखेंगे तो काफी ऐसे लोग हैं जो मैं गेट पे पल्ला चड़ा दिया बैक ड्राइंग बूम हो गया तो अच्छा रेंट आपको मिलेगा बढ़िया और काम भी आप देख सकते हैं बिलकुल हमने मजबूत और अच्छी क्वाल्टी का काम करके दिया है जिसे कि लंबे टाइम तक यह घर चले आप आज पैसा लगा रहे हैं तो कम से कम वो पैसा आपक कम से कम अच्छा लगें देखने में उस तरीके का आप जरूर बनवाएं यह नहीं काफी लोगों के हमें भी कॉल आते हैं कि हमें तो खाली कंप्लिशन सैंटिविकिट चाहिए इस तरीके का बनवाना है तो उन सब चीजों से आप बचें यहाँ पे काफी लोग ऐसे मिल ज जो भी यूज होते हैं यहाँ पे वो उनको इखटा करना उनको अबिलेवल करना वो हमारे लिए बहुत आसान है तो चाहे लेवर की बात हो या टेक्टर की टैंकर की पानी के लिए डंपर की जेसे विकिए वो सब हमारे अपने हैं तो उन सब चीजों को देखते हुए इस भी तरीके का उसके लिए आप संपर कर सकते हमारे ओफिस आ सकते या आप मुझे कॉल कर सकते दिये हुए नम्बरों पर और जानकर ही ले सकते हैं आप मैं आपको दिखाता हूं कि अगर आप यहां पर 300 मिटर का प्लॉट देख रहें सेक्टर 18 है सेक्टर 20 की पोकिटों मे स्कते जैसा कि आप जानते कि सक्टर 18 में मोच्टली आपको 300 मिटर के प्लॉट देखने के लिए मिलेंगे और इसक्टर 20 की बी काफी पॉकिट हैं जैसे कि F pocket हो गई, G pocket हो गई, H pocket हो गई, आपकी K हो गई, L हो गई, M, N, O, P इस तरीके से आपको pocket देखने के लिए मिलेंगी तो उनमें भी 300 मीटर के, तो यहाँ पे अगर 300 मीटर के plot के price की हम बात करें तो 2 करोड 10-15 लाग से plot start हो जाता है, वो plot की location पे depend करता है और price 2 करोड 50-55-60 लाग रुपे तक चला जाता है, रिसेल में, अब वो plot की location पे depend करता है अब जैसे यह plot है, 500 number plot है, आप देख पा रहे हैं, पारक facing plot है सामने पारक है, इसका price अलग होगा, यहीं पे थोड़ा आगे आप चलेंगे तो corner plot आपको देखने के लिए मिलेगा, वो भी पारक facing, उसका price अलग होगा corner plus पारक facing, एक अगर जैसे आप जानते हैं कि 12 मीटर का ही रोड यहाँ पे minimum सबसे चोटा रोड जो है, वो 12 मीटर का है, अगर 12 मीटर पे ही कोई plot है उसका price अलग होगा, तो price डिपेंड करेगा plot की location पे, किस pocket में plot है, किस sector में plot है, इन सब पे डिपेंड करता है तो आज के time पे भी अगर आप यहाँ पे property खरीते हैं investment के इसाब से, तो बहुत ही बहतरी इन option है, आप खरी सकते हैं आने वाले time में भविश्य में आपको rate बढ़ते हुए ही देखने के लिए मिलेंगे, क्योंकि future में आप देखेंगे तो आपको film city, airport, बड़ा एक industrial area, एक education का area, डबल अप होते हुए आप देखेंगे और कुछ time बाद running में कुछ चीज़ें आएंगी, तो rate काफी ऊपर तक जाएंगे, तो आप जरूर यहाँ पर invest करें, अगर आपका budget है, budget एलाओ करता है, तो आप चाहें छोटे size, बड़े size में, 300 meter, 500 meter, 1000, 2000, 4000 meter तक आप यहाँ पर invest कर सकते हैं, यहाँ पर काफी plot हमने मलिक property and construction लिखा हुआ है, सारा number वगेरा सभी कुछ, plot number 2B में 466 number plot है, तो काफी हमने construction किये हैं, मुझली सभी pocket हो में आपको हमारे construction देखने के लिए मिलेंगे, और यहाँ पर हमने 80 के आसपास हमारे काम running में चल रहे हैं, 80 के आसपास, जिनमें से हम 35, 40 के आसपास complete कर चुक हैं, जिनके plot हैं उनको, तो आप उनी लोगों से काम कराएं, जो proper काम कर रहे हैं, जिननोंने map pass कराए हैं, construction complete किये हैं, completion certificate दे चुके हैं, उनी से आप काम कराएं, कहीं फस ना जाएं, क्योंकि काफी लोग आपको यहाँ पर ऐसे मिलेंगे, जिनके चक्कर में आके आप फस स जाती हैं, तो आप proper काम करें, तो इस तरीके के भी काफी काम आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलें, उन लोगों से आप चरूर बचें, और अच्छे लोगों से ही काम कराएं, तो यही जानकारी आज की वीडियो में आपको देनी थी, आज की वीडियो को यही समाप्त क करते हैं, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, उन लोगों के पास सेर करें, जिनके यहां पर रेइस्टरड प्लॉट है, वो कंस्टेक्शन कराना चाहेते हैं, उनके पास यहां पर इंवेस्ट करना चाहेते हैं, उनके पास आप हमारी वीडियो को सेर क पर किलिक करें जिससे फ्यूचर कोई भी वीडियो पर जाल पर अप्लोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके तो चलिए दोस्तों जै हिन जै भारत